दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर एक डेटा सेट है मेरे पास जो कि है मंथली सेल्स रिपोर्ट। यहाँ पर फर्स्ट कॉलम में देखिए सेल्समैन के नाम लिखे हुए हैं और ये कॉलम्स पर लिखे हुए हैं मंथ के नाम, ठीक है। यहाँ पर टोटल सेल्स है, बोनस है और ये बोनस परसेंट है। और यहाँ पर इन सेल्समैन ने मंथ वाइज मंथली जितना जितना सेल्स किया हुआ है उनके मंथली रिकॉर्ड्स हैं। और हमको क्या करना है, हमको यहाँ पर टोटल सेल निकालनी है, ठीक है। टोटल सेल निकालने के बाद हमको बोनस देना है उनको, तो बोनस के लिए हमारे पास कंडीशंस होंगे, ठीक है। कंडीशंस क्या होंगे, यदि कोई सेल्समैन सेवन लैक्स से ऊपर यदि सेल्स किया हुआ है साल भर में तो उसको बोनस मिलना चाहिए टेन परसेंट। यदि वो सिक्स लैक्स से सेवन लैक्स के बीच में यदि उसका टर्नओवर है ईयरली तो उसको बोनस मिलना चाहिए आठ परसेंट। और यदि उसका सेल्स है फाइव लैख से सिक्स लैक्स तो उसको बोनस मिलना चाहिए फाइव परसेंट, टोटल सेल का फाइव परसेंट। और यदि पाँच लाख से कम है तो उसको मिलना चाहिए तीन परसेंट। ये हमारा कंडीशंस है, ठीक है। कंडीशन हमको यहाँ पर लगानी है बोनस वाले कॉलम में और ये बोनस परसेंट वाले कॉलम में, ठीक है। तो ये कंडीशंस के आधार पर हम कैलकुलेशंस कैसे कर सकते हैं उसको हम इस वीडियो में देखेंगे, डिस्कस कर, करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक मेरे साथ। तो दोस्तों जैसा कि आप समझ पा रहे होंगे ये कोई सिंपल कैलकुलेशन नहीं है, बल्कि इसमें कंडीशंस का प्रयोग किया जाना है, क्योंकि हमारे पास अलग-अलग कंडीशंस हैं हमारे रिजल्ट्स को निकालने के लिए, ठीक है। तो कंडीशंस कब लगाए जाते हैं, कहाँ लगाए जाते हैं, कैसे लगाए जाते हैं, इसको हम डिस्कस करेंगे। हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे if condition का। If condition एक ऐसा कंडीशन है जो किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सबसे ज़्यादा उपयोग में लाए जाने वाला कंडीशन है। ये एक प्रोग्रामिंग की ऐसी कड़ी है जो सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है। बिना if condition के आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग कर ही नहीं सकते। इतना इंपॉर्टेंट कंडीशन है if condition. तो इफ कंडीशंस कैसे यूज़ किए जाते हैं वो हम देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कब यूज़ किए जाते हैं। कब की यूज़ किए जाते हैं तो मैंने आपको सिचुएशंस बताया हमारे इस डेटा सेट के बारे में। ऐसा सिचुएशन जब भी आता है हमको कंडीशंस यूज़ करना होता है। कहाँ यूज़ करना है तो कहाँ हम अपने प्रोग्रामिंग पे चलते हैं। ये मेरा प्रोग्रामिंग कोड है, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। जैसा ये मेरा प्रोग्राम यहाँ से स्टार्ट हुआ और मैंने कंडीशंस कहाँ पर यूज़ किया, इतनी लाइनों के बाद यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर मुझे ज़रूरत पड़ी। ये देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक मेरा कंडीशन है। तो ये आपके प्रोग्रामिंग कोड के ऊपर डिपेंड करता है, प्रोग्राम प्रोग्रामिंग सिचुएशंस के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको अपने कोड में कंडीशंस कहाँ पर लगाने हैं। तो ये कहाँ हो गया। अब डिस्कस करते हैं कैसे, कैसे लगानी है। तो if condition को कैसे लगानी है उसके लिए if condition के सिंटैक्स होते हैं। वो सिंटैक्स के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। ये इफ कंडीशंस के अलग-अलग सिंटैक्स हैं। बेसिकली चार प्रकार के सिंटैक्स होते हैं जिसको मैं एक्सप्लेन करूँगा। उसमें से ये पहला सिंटैक्स है। सिंटैक्स क्या होता है, सिंटैक्स किसको बोलते हैं? सिंटैक्स का मतलब होता है स्ट्रक्चर। जिस स्ट्रक्चर में हमको if condition को प्रयोग करना होता है उस स्ट्रक्चर को ही बोलते हैं सिंटैक्स। यदि आप उस स्ट्रक्चर को मिस कर देते हैं या उस स्ट्रक्चर के बगैर आप यूज़ करते हैं इफ कंडीशंस को, कोई गलती करते हैं उस स्ट्रक्चर में, तो आपको एरर मिलेगा, सिंटैक्स एरर जिसको बोलते हैं। सिंटैक्स में गलती होने पर सिंटैक्स एरर मिलते हैं, ठीक है। तो ये पहला सिंटैक्स है, बहुत ही सिंपल सिंटैक्स है पहला वाला सिंटैक्स। ये सिंटैक्स क्या कहता है कि हमारे पास एक कंडीशन है, ठीक है, इफ हमने लगाया, इफ एक कीवर्ड है, ठीक है, इफ लिखा और इफ के बाद यहाँ पर कंडीशन दिया। कंडीशन जैसे मैंने सिंपल एग्जांपल आपको बताऊँ, if x equal to ten, ये एक कंडीशन है। यदि x का मान टेन होता है तो क्या होगा, देन, यहाँ पर एक देन कीवर्ड लगाना है, देन यदि x का मान टेन हुआ तो स्टेटमेंट वन, तो यहाँ पर जो भी स्टेटमेंट हम देंगे, जो भी चीज़ यहाँ पर लिखेंगे वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर लगा देंगे हम क्या, एंड इफ. आप चाहें तो एक स्टेटमेंट के अलावा दूसरा स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं, तीसरा स्टेटमेंट, आप जितने चाहें स्टेटमेंट इसके अंदर लिख सकते हैं। इफ और एंड इफ के बीच में जो भी स्टेटमेंट आप लिखेंगे, ये कंडीशन के ट्रू होने पर वो सारे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएंगे। ये बहुत ही सिंपल सिंटेक्स है if condition का, पहला वाला सिंटेक्स। अब हम डिस्कस करते हैं दूसरे सिंटेक्स के बारे में। ये दूसरा सिंटेक्स है, देखिए यहाँ पर if condition वन, हमारे पास कंडीशन वन है, है ना, और कंडीशन ट्रू होता है देन स्टेटमेंट वन एग्जीक्यूट होगा। यदि कंडीशन वन ट्रू नहीं होता है, फॉल्स होता है, देन एल्स वाला पार्ट आ जाएगा। ये एल्स वाला पार्ट कब एग्जीक्यूट होगा, कंडीशन वन के फॉल्स होने पर। कंडीशन वन ट्रू होगा तो स्टेटमेंट वन एग्जीक्यूट होगा, कंडीशन वन फॉल्स होगा तो एल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, यानी स्टेटमेंट टू एग्जीक्यूट होगा। और ये एंड इफ, इफ के ब्लॉक को बंद करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है, फर्स्ट एंड सेकंड सिंटैक्स में डिफरेंस क्या है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर condition वन यदि ट्रू होता है तो स्टेटमेंट वन आ गया, लेकिन condition वन यदि फॉल्स होता है तो कोई स्टेटमेंट नहीं, ठीक है। मैं आपको एक रियल लाइफ का एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। मैं कहता हूँ कि यदि आज बारिश नहीं होगी तो मैं ऑफिस जाऊंगा। ये सिंपल पहला वाला सिंटैक्स यहाँ पर लागू होगा। मेरे पास एक ही condition है, एक स्टेटमेंट है। यदि आज बारिश नहीं होगी, मैं condition दे रहा हूं, तो मैं आज ऑफिस जाऊंगा, that's all, ठीक है। यहाँ पर और कोई नहीं है। जैसे कि मान लो बारिश हो गई तो, तो कोई स्टेटमेंट मेरा नहीं है, लेकिन मैं कहता हूं यदि आज बारिश नहीं हुई तो मैं ऑफिस जाऊंगा, condition one, then statement one execute होगा। लेकिन यदि आज बारिश हो गई तो एल्स वाला पार्ट आ गया, तो मैं घर पर रहूंगा, स्टेटमेंट टू, ठीक है। तो बारिश नहीं होगी तो मैं ऑफिस जाऊंगा, स्टेटमेंट वन, लेकिन बारिश हो गई यानी condition वन फॉल्स हो गया, then statement to, मैं घर पर ही रहूंगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा इस, आ, सिंटैक्स वन एंड सिंटैक्स टू। अब डिस्कस करते हैं सिंटैक्स थ्री के। ये सिंटैक्स थ्री है, ये देखिए ये सिंटैक्स थ्री है, या इसको आप बोल सकते हैं नेस्टेड इफ, ठीक है। नेस्टेड इफ का मतलब होता है, या नेस्टेड कंडीशंस, नेस्टेड इफ का मतलब होता है एक इफ के अंदर दूसरा इफ, दूसरे इफ के अंदर तीसरा इफ, और इसका लेवल इन्फिनिट होता है, आप जितना चाहें उतना एक के अंदर एक if conditions use कर सकते हैं। कैसे यूज करते हैं? पहला condition लगा, पहला if condition, if condition one, यदि condition वन ट्रू हुआ then statement one execute होगा, और उसके बाद condition टू चेक किया जाएगा, यानी condition वन ट्रू होगा then statement वन को एग्जीक्यूट करेगा और फिर दूसरा condition चेक करेगा। Condition टू यदि ट्रू होता है then statement to को एग्जीक्यूट करेगा और ये तीसरे नंबर का condition चेक किया जाएगा। ऐसा nth number तक, यानी कि आप जितना चाहें उतना आप कंडीशंस लगा सकते हैं, और ये nth number का condition ट्रू होगा तो nth statement execute होगा। और आपको जितना, आपने जितना if condition लगाया, if statement, sorry if keyword लिखा है, उतना ही आपको क्या लिखना पड़ेगा, एंड इफ लिखना पड़ेगा, क्योंकि इफ का जो ब्लॉक क्लोज होता है वो एंड इफ से होता है। यदि आप एंड इफ नहीं लिखेंगे तो एरर आएगा, सिंटैक्स एरर। तो इस इफ का ये एंड इफ हो गया, ये ब्लॉक हो गया, इस इफ का यहाँ पर ये हो गया। देखिए यहाँ पर condition टू, यदि condition टू फॉल्स हो गया, यदि condition टू फॉल्स हो गया तो ये एल्स जो है ये condition टू के लिए है। Condition टू के फॉल्स होने पर यहाँ पर इस एल्स में आएगा और ये स्टेटमेंट 2.1 को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो condition टू का ब्लॉक कहाँ पर हुआ, ये इतना condition टू का ब्लॉक हुआ।
यदि फर्स्ट condition, फर्स्ट condition यदि फॉल्स होता है देन ये वाला एल्स एग्जीक्यूट होगा, ये वाले एल्स में आ जाएगा हमारा प्रोग्रामिंग कंट्रोल और इसके ब्लॉक के अंदर चला जाएगा और ये सारे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होंगे। तो ये होता है नेस्टेड इफ, यानी एक इफ के अंदर दूसरा इफ। एक इफ यदि ट्रू होगा तो ट्रू होने पर हमारे पास दूसरा Condition है, दूसरा ट्रू हो गया तो तीसरा Condition है। इस तरह से एक के अंदर एक जब हम if condition का प्रयोग करते हैं उसको बोलते हैं नेस्टेड इफ। आई होप आपको समझ में आ, आ गया होगा। अब हम डिस्कस करते हैं चौथे इफ सिंटैक्स के बारे में। सिंटैक्स जो है if condition का चौथा प्रकार का सिंटैक्स क्या है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये है चौथे प्रकार का सिंटैक्स। ये एक्चुअली है एल्स इफ, यानी कि यहाँ पर देखिए if condition वन, यदि Condition वन ट्रू होता है देन स्टेटमेंट वन एग्जीक्यूट हो जाएगा। एल्स इफ यानी यदि Condition वन फॉल्स हुआ देन हमारे पास दूसरा Condition है ये Condition टू, यदि ये ट्रू हुआ देन स्टेटमेंट टू एग्जीक्यूट होगा, और यदि ये Condition टू फॉल्स हुआ देन हमारे पास एक और Condition है एल्स इफ, हमारे पास Condition है Condition थ्री, Condition थ्री यदि ट्रू होता है देन स्टेटमेंट थ्री एग्जीक्यूट होगा। इस तरह से हमारे पास और भी एल्स इफ हो सकते हैं और यहाँ पर लास्ट में हम एल्स का यूज कर सकते हैं। एल्स जब हम लगाते हैं तो एल्स वाला पार्ट कब एग्जीक्यूट होगा, जब हमारे पास सारे Condition फॉल्स हो जाएंगे। ऊपर में जितने भी Conditions हमने दिए हैं वो सारे यदि फॉल्स हो जाते हैं फिर ये एल्स वाला ब्लॉक जो है एग्जीक्यूट होगा, यानी nth number of, nth number of statement जो है वो एग्जीक्यूट होगा। तो तीसरे और चौथे सिंटैक्स में डिफरेंस क्या है? तीसरे सिंटैक्स में देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये फर्स्ट Condition जब ट्रू होता है तभी एक दूसरा Condition चेक किया जाएगा, ठीक है। फर्स्ट Condition के ट्रू होने पर ही हमारा प्रोग्रामिंग कंट्रोल इसके अंदर जाएगा और अंदर आएगा तभी उसको सॉरी Condition टू मिलेगा, Condition टू को वो चेक करेगा। जबकि यहाँ पर चौथे स्टेटमेंट में देखो, चौथे स्टेटमेंट जब Condition वन हमारा फॉल्स होगा तो यहाँ पर Condition टू चेक किया जाएगा और Condition टू फॉल्स होगा तो Condition थ्री चेक किया जाएगा। यानी थर्ड वाले सिंटेक्स में जब Condition वन ट्रू होता है तो दूसरा Condition चेक होगा, जबकि चौथे वाले सिंटेक्स में जब Condition वन फॉल्स होता है तो दूसरा वाला Condition चेक होगा, दूसरा फॉल्स होता है तो तीसरा, तीसरा फॉल्स होता है तो चौथा, ऐसा चलेगा। तो ये है बेसिक जो डिफरेंस है सिंटेक्स थ्री और सिंटेक्स फोर में।
तो ये हुआ if condition का बेसिक जो सिंटैक्स है, जिस फॉर्मेट में इसको यूज़ किया जाता है उसको मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब मैं इसके, इसका जो प्रैक्टिकल है वो आपको अपने जो डाटा सेट है उस पर प्रैक्टिकल आपको उपयोग करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो कंडीशंस मैंने डिस्कस किया हुआ है उसको भी मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। ये हमारे कंडीशंस हैं। क्या कंडीशन है? पहला कंडीशन, यदि टोटल सेल, यानी यहाँ पर देखिए टोटल सेल यानी कि कॉलम एन, यहाँ पर यदि टोटल सेल सेवन लाख से बड़ा है या बराबर है तो बोनस आएगा टेन परसेंट। दूसरा कंडीशन हमारे पास है, यदि total sale is greater than six lakhs and less than seven lakhs, यानी छः से सात लाख के बीच में है तो एट परसेंट आएगा बोनस। और total sale is greater than or equal to five lakhs and total sale is less than six lakhs, यानी फाइव लैक्स से और फाइव लैक्स और सिक्स लैक्स के बीच है तो पाँच परसेंट। और यदि टोटल सेल फाइव लैक्स से नीचे है तो तीन परसेंट बोनस आना चाहिए। ये हमारा कंडीशन है। तो इसको हम यहाँ पर कैसे यूज़ करेंगे उसको हम programming पर देखते हैं। तो मैं आपको लिए चलता हूँ अपने programming कोड पर। ये मेरा programming कोड है। यहाँ पर मैंने मॉड्यूल वन लिया हुआ है और इसमें एक सब रूटीन बनाया हुआ है जिसका नाम है कैलकुलेट। इसके अंदर मैंने कोडिंग की हुई है। ये वेरिएबल डिक्लेरेशन हैं जिसमें जितने भी वेरिएबल्स इस कोडिंग में यूज़ किए गए हैं उसको मैंने यहाँ पर डिक्लेयर किया हुआ है। लॉन्ग टाइप का वेरिएबल है, ये वर्कशीट वेरिएबल है, फिर ये लॉन्ग टाइप का है और ये इंटीजर टाइप का है, ठीक है। यहाँ पर जो वर्कशीट वेरिएबल मैंने लिया हुआ है उसमें मैंने अपने वर्कशीट को असाइन किया हुआ है जिसका नाम है vba, जिसमें मेरा डेटा सेट लिखा हुआ है। तो इसको मैंने वर्कशीट वेरिएबल में असाइन कर दिया और इस वर्कशीट का मैंने टोटल नंबर ऑफ रोज़ निकाला है कॉलम ए का, और इसको मैंने चेक किया कि यदि टोटल रो चार से नीचे है देन इसका मतलब है कि कोई डाटा नहीं है, क्योंकि जो डेटा है वो चौथे नंबर रो से स्टार्ट हुआ है। मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ, ये देखिए चौथे नंबर रो से स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पर मैंने कंडीशन दे दिया है कि चार नंबर से नीचे यदि रो आता है तो इसका मतलब है कोई डेटा नहीं है। यदि चार नंबर से ऊपर आता है डेटा यानी चौथे रो पर डेटा, इसका मतलब है कि डेटा है। और यहाँ पर सबसे पहले क्या किया गया, एक रेंज को क्लियर किया गया एन से लेके पी, तो एन कॉलम से लेके पी कॉलम, यानी कि ये जो है एन कॉलम है, ये ओ कॉलम है और ये पी कॉलम है, यानी कि टोटल सेल, बोनस रुपीस और बोनस परसेंट, इसमें जो भी डेटा पहले से लिखे हुए हैं उसको यहाँ तक क्लियर करेगा, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर मैंने फॉर लूप चलाया हुआ है, ये एक फॉर लूप मैंने चलाया हुआ है। फॉर लूप किस लिए, तो देखिए फॉर लूप कहाँ से कहाँ तक चल रहा है, फॉर लूप चल रहा है फोर नंबर से लेकर के टी रो, यानी टोटल नंबर ऑफ रोज हमारे वर्कशीट का। क्यों चलाते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए यहाँ पर बहुत सारे सेल्समैन का नाम लिखा हुआ है। अभी यहाँ पर उन्नीस नंबर के रो रो तक हमारा सेल्समैन का नाम लिखा हुआ है, डेटा लिखा हुआ है, लेकिन ज़रूरी नहीं है इतना कम सेल्स मैन हो आपके पास, बहुत ज़्यादा सेल्समैन हो सकते हैं। तो जितने भी सेल्समैन हैं आपके पास, यानी जितने भी यहाँ पर आ, रोज़ हैं उस पर हमारा लूप चलना चाहिए, क्योंकि ये डायनेमिक होना चाहिए, ये स्टैटिक नहीं होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि मेरे पास इतने ही सेल्समैन होंगे, इससे कम भी हो सकते हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। अभी उन्नीस रो तक है, उन्नीस हज़ार तक हो सकता है, दस हज़ार तक हो सकता है, बीस हज़ार तक हो सकता है। तो जितने भी रोज़ होंगे यहाँ पर, उतने रोज़ का कैलकुलेशंस हमको यहाँ पर ये तीनों रो के लिए, तीनों कॉलम्स के लिए करनी पड़ेगी। तो हमको यहाँ पर लूप चलाना पड़ेगा, इसीलिए हम लूप चला रहे हैं। कहाँ से कहाँ तक, चार नंबर रो से लेकर के लास्ट रो तक ये लूप चलेगा। फॉर लूप हमने चलाया हुआ है। और यहाँ पर लूप में हमने क्या लिखा, तो यहाँ पर हमने लिखा, सबसे पहले कैलकुलेट किया टोटल सेल। टोटल सेल कौन से कॉलम में आएगा, टोटल सेल देखिए हमारे इस कॉलम में आएगा, एन नंबर एन कॉलम में आएगा। और टोटल सेल कैसे निकालते हैं, यदि आप वर्कशीट में फार्मूला लगाते हैं तो सिंपल है, यहाँ पर सम फार्मूला लगाएंगे और सम लिखने के बाद यहाँ से हम एक रेंज लेंगे, कौन से कौन से कॉलम तक, बी से लेकर के एम कॉलम तक हम यहाँ पर रेंज लेंगे और यहाँ पर ओके कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या निकल आएगा, टोटल सेल। यही चीज़ हम VBA कोड के माध्यम से करेंगे। तो हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर आ, मैंने फंक्शन लिया हुआ है, एप्लीकेशन डॉट वर्कशीट फंक्शन, ठीक है। तो ये वर्कशीट फंक्शन है, ये वर्कशीट फंक्शन के भीतर जितने भी वर्कशीट के हमारे फंक्शंस हैं उसको हम एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर यदि मैं डॉट लगाऊं, जैसे यहाँ पर मैंने डॉट लगाया, तो यहाँ पर देखिए जितने भी वर्कशीट्स के फंक्शंस यूज़ किए जाते हैं जो हम VBA कोड में यूज़ कर सकते हैं वो सारे की लिस्ट यहाँ पर आ जाते हैं। उसमें से एक फंक्शन होता है सम फंक्शन, जो अभी मैंने आपको करके बताया। ये फंक्शन हम यूज़ करेंगे VBA कोडिंग में। तो इसका सिंटैक्स क्या होता है, तो यहाँ पर रेंज देना पड़ता है, इस फंक्शन के भीतर हमको आर्गूमेंट पास करना पड़ेगा जो कि एक रेंज होता है। तो रेंज में मैंने बताया क्या, बी कॉलम से लेकर के एम कॉलम तक का, और जो भी रो होगा, जो भी सी रो यहाँ पर लूप में चल रहा है सी रो, तो जो भी सी रो होगा उस रो में बी कॉलम से लेकर के एम कॉलम का रेंज हमने यहाँ पर दिया और इसको कैलकुलेट करके कहाँ पर हमको लेना है, टोटल सेल यहाँ पर एक वेरिएबल है उसमें हमको स्टोर कर देना है। तो टोटल सेल हमारे पास आ गया। अब हमको टोटल सेल को प्रिंट कहाँ पर कराना है, तो कॉलम एन पर कराना है, यानी कि हमारा ये देखिए कॉलम एन यहाँ पर प्रिंट।
एन कॉलम में इसको प्रिंट करा दिया टोटल सेल को, ठीक है। अब यहाँ से हमारा कंडीशन शुरू हो रहा है। अब हम कंडीशन को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो कंडीशन यूज़ किया हुआ है वो एक्चुअली चौथे नंबर का जो सिंटेक्स है उसको मैंने यूज़ किया हुआ है, ठीक है। जो चौथे नंबर का सिंटेक्स मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, ये देखिए ये वाला, ये सिंटेक्स मैंने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। कौन सा सिंटेक्स आपको यूज़ करना है ये आपके programming सिचुएशंस के ऊपर डिपेंड करता है। मेरा जो सिचुएशन है वो सिंटेक्स फोर को सूट करता है, इसलिए मैंने सिंटेक्स फोर यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। लेकिन मैं आपको पहला और दूसरा सिंटेक्स भी यहाँ पर एक्सप्लेन करके बता देता हूँ, उसके हिसाब से कोडिंग करके बता देता हूँ। तो पहला वाला जो हमारा सिंटेक्स है, पहला वाला सिंटेक्स यदि आपको होगा तो मैंने आपको बताया था, बहुत सिंपल है। एक कंडीशन होता है, ये if condition, if condition यदि कंडीशन वन ट्रू होता है तो स्टेटमेंट वन एग्जीक्यूट होगा और ये एंड इफ, यानी एक ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा और उसके बाद एंड इफ लग जाएगा। तो यहाँ पर ये कंडीशन है, ये कंडीशन के बाद हमारा सिर्फ ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद कुछ भी नहीं। तो मैं आप यहाँ पर इसको हटा देता हूँ, ये स्टेटमेंट मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। बाद में हम इसको वापस ले चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास एक ही कंडीशन है, if total sale is greater than equal to seven lakhs, यदि ये कंडीशन ट्रू होता है तो हमारा बोनस परसेंट टेन परसेंट आना चाहिए। और ये ब्लॉक के अंदर जो भी है इसको मैं अंदर ले लेता हूँ, क्योंकि हमारे पास एक ही कंडीशन है, तो इसको मैं अंदर में ले लेता हूँ इस तरह से, ठीक है। और इस रन करके दिखाता हूँ, ये देखिए, तो यहाँ से मैं इसको क्लिक करता हूँ, ये देखिए, तो पहला ही कंडीशन है, यदि हमारे पास टोटल सेल सात लाख से ऊपर है, सात लाख या सात लाख से ऊपर है, तभी ये हमारा जो है बोनस अमाउंट निकलेगा और बोनस परसेंट निकलेगा। यदि सात लाख से नीचे है तो देखिए कुछ भी नहीं हुआ, ये जो खाली जगह आप देख रहे हैं इसमें कोई भी कैलकुलेशन नहीं हुआ, क्योंकि हमने एल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट ही नहीं किया, ठीक है। अब मैं एल्स वाला पार्ट यहाँ पर एग्जीक्यूट करता हूँ, दूसरा स्टेटमेंट एल्स, तो यहाँ पर इसको मैं बाहर कर देता हूँ अब, और इनको यहाँ पर ले आता हूँ, क्योंकि ये कॉमन स्टेटमेंट है, सॉरी ये कॉमन स्टेटमेंट है क्योंकि ये कंडीशंस के बाहर ही लगेंगे। और यहाँ पर जो हमारा परसेंट है वो परसेंट चेंज हो जाएगा, तो ये परसेंट मैं कर देता हूँ कितना, आठ परसेंट, ठीक है। यानी यदि सात लाख से ऊपर है या बराबर है तो दस परसेंट, और नहीं तो सात साल, सात लाख से नीचे, चाहे वो छः लाख हो, पाँच लाख हो, तीन लाख हो, दो लाख हो, एक लाख हो, जितना भी है, सात लाख से नीचे है तो आठ परसेंट, ठीक है। यानी कि ये कंडीशन यदि फॉल्स हो गया, ट्रू नहीं हुआ, तो एल्स वाला पार्ट हमारा एग्जीक्यूट हो जाएगा। ये आ जाएगा आपका दूसरा प्रकार का सिंटैक्स जो मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस करके बताया, ये दूसरा वाला। पहला कंडीशन यदि ट्रू होता है तो स्टेटमेंट वन, नहीं तो दूसरा स्टेटमेंट, स्टेटमेंट टू एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। अब इसको मैं रन करके आपको दिखाता हूँ। देखिए, ये देखिए, यहाँ पर देखिए जो सेवन लैक्स हैं, सेवन लैक्स से सेवन लैक्स से ऊपर वो टेन परसेंट आए, और बाकी के जो सेवन लैक्स से जो नीचे हैं वो सब एट परसेंट पे आ गए। ये देखिए, ठीक है। अब हमारे पास और भी कंडीशंस हैं, उसको भी हम डिस्कस करते हैं। तो अगला कंडीशन क्या है देखते हैं। अगला कंडीशन हमारे पास क्या है, यहाँ पर मैंने कंडीशन आपको लिख के बताया था, ये देखिए यहाँ पर है ना, ये पहला कंडीशन हो गया। तो ये हमारे पास दूसरा कंडीशन यानी कि छः लाख से सात लाख के बीच होता है तो बोनस हमारा आठ परसेंट होगा। तो उसको हम देखते हैं कहाँ पर हमको लिखना है। तो यहाँ पर देखिए एल्स इफ, तो मैं वो लाइन कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर जो मैंने हटाया था, ये देखिए ये वाली जो लाइन है, ये वाली लाइन, ये मैं यहाँ से उठा करके वहाँ पर लिख देता हूँ। ये देखिए ये वाली लाइन, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए यदि छः लाख से बड़ा है और सात लाख से छोटा है तो हमारा बोनस कितना आना चाहिए, आठ परसेंट। और ऐसे ही दूसरा कंडीशंस भी मैं ले लेता हूँ, ऐसे ही हमारा देखिए यहाँ तक मैं ले लेता हूँ पूरा, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर लिखना पड़ेगा, हाँ सॉरी यहाँ नीचे लिखना पड़ेगा, यहाँ पर ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, ये मैंने सारे कंडीशंस दे दिए आपको। तो यहाँ पर देखिए से सिक्स लाख से सेवन लाख के बीच यदि हमारा टोटल सेल होता है तो हमारा जो बोनस परसेंट है आठ परसेंट होगा। उसके बाद तीसरा कंडीशन हमारा है, यदि फाइव लाख से बड़ा होता है और सिक्स लाख से छोटा होता है, यानी पाँच से छः लाख के बीच हमारा टोटल सेल होता है तो हमको निकालना है पाँच परसेंट। और यदि पाँच लाख से नीचे होता है, यानी कि एल्स पाँच लाख से नीचे कितना भी हो सकता है, उसके पास हमारा, उसके बाद हमारा कोई कंडीशन नहीं है। पाँच लाख के नीचे चार लाख हो सकता है, तीन लाख हो सकता है, दो लाख हो सकता है, एक लाख हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम यहाँ पर एल्स लगा देंगे और यहाँ पर हमारा कंडीशन क्या कहता है, तीन परसेंट बोनस का, तो ये तीन परसेंट आ गया। अब यहाँ पर देखिए मैं एक बार रन करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इसको मैं एक बार क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ये क्लियर हो गया। अब मैं यहाँ पर इस बटन में क्लिक करता हूँ। ये देखिए यहाँ तक दस परसेंट आया क्योंकि सात लाख से ऊपर है। ये आठ लाख, छः लाख से सात लाख के बीच है। ये पाँच परसेंट, ठीक है, ये पाँच लाख से छः लाख के बीच है और ये तीन परसेंट क्योंकि ये पाँच लाख से नीचे है। इस तरह से ये सारा कैलकुलेशन यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक कंडीशन हम और दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर चाहें तो आप एल्स इफ लगा सकते हैं, हालाँकि ज़रूरत नहीं है लेकिन लगा सकते हैं। Total sale is greater than zero, कम से कम जीरो से बड़ा हो, या यहाँ पर कुछ भी अमाउंट आप दे सकते हैं, जैसे वन लाख दे सकते हैं, ठीक है, ये one lakh, one lakh and यहाँ पर दे सकते हैं total sale is less than five lakhs, then ये, यानी कि हम चाहें तो यहाँ पर एक और कंडीशन लगा सकते हैं, एक लाख से लेकर के पाँच लाख का यदि सेल किसी सेल्समैन ने किया है तो उसको तीन परसेंट, और एक लाख से यदि नीचे है तो कोई बोनस नहीं दिया जाएगा, ठीक है, उसका कैलकुलेशन ही नहीं होगा। तो इस तरह से हम कंडीशंस लगा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद कंडीशंस के बाहर हमने क्या कैलकुलेट किया, तो बोनस का परसेंट कैलकुलेट किया ये, ठीक है, bonus amount into hundred upon total sale, total sale पर हमने बोनस परसेंट, जो बोनस अमाउंट हमने निकाला है वो कितना परसेंट है हमारे टोटल सेल का, ये बोनस परसेंट पर आ जाएगा। और यहाँ पर दोनों को प्रिंट करा देंगे। कौन कौन से कॉलम में, कॉलम ओ पर हमारा रहेगा बोनस अमाउंट और कॉलम पी पर, ये कॉलम पी पर रहेगा बोनस परसेंट, ठीक है। तो इस तरह से हम कैलकुलेशन यहाँ पर कर सकते हैं। एक बार मैं इसको फिर से क्लियर कर देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको रन करता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो इस प्रकार से हम कंडीशंस का प्रयोग करके हम अपने प्रोग्रामिंग्स में वेरिएशंस ला सकते हैं। ये प्रोग्रामिंग सिचुएशंस पे ऊपर डिपेंड करता है कि हमको कंडीशंस कैसे यूज़ करना है, कब यूज़ करना है, कहाँ यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है। मैंने आपको कंडीशन समझाते समय पहले ही आपको बता दिया था।
तो ओके फ्रेंड्स, ये था सबसे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट कंडीशंस जिसका नाम है if condition. If condition इतना इंपॉर्टेंट है कि आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर आप प्रोग्रामिंग करें, बिना if condition के आप प्रोग्रामिंग कर ही नहीं पाएंगे। तो इतना महत्वपूर्ण प्रोग्रामिंग की कड़ी है ये if condition, जिसके बारे में मैंने आपको डिस्कस किया। आई होप ये कंडीशन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको अच्छा लगा ये वीडियो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मिलते हैं इसी तरह के यूज़फुल नए वीडियो पर। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, thank you very much.